आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है, प्रथम दस धनपूर्ण संख्याओं के घनों के योगफल और उनके वर्गों के योगफल के बीच का अंतर कितना होता है? चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रथम दस धनपूर्ण संख्याएं देखते हैं, एक, दो, तीन और ऐसे ही जाएंगी ये दस तक। अब इन संख्याओं के वर्गों का योगफल बराबर होगा, यहां से सीधे सूत्र के माध्यम से इसको हल करेंगे। प्रथम n संख्याओं के वर्गों का योगफल, यहां पर घनों का योगफल है, तो प्रथम n संख्याओं के घनों का योगफल देखते हैं, ये बराबर होता है n गुणे n धन एक बटे दो और इस पूरे की घात दो। यहां पर n बराबर दस रखेंगे तो इसको हल करते हैं, तो दस गुणे ग्यारह बटे दो और इस पूरे का वर्ग दो से काटेंगे, एक बार दो से कटेगा ये पांच बार, तो पांच गुणे ग्यारह पचपन और पचपन का वर्ग बराबर हो जाएगा तीन हजार पच्चीस के। तो यानी जो प्रथम दस धनपूर्ण संख्याओं के घनों का योगफल था वो आ गया है तीन हजार पच्चीस। अब प्रथम दस धनपूर्ण संख्याओं के वर्गों का योगफल निकालते हैं, ये बराबर होगा, यहां भी सीधे सूत्र के माध्यम से हल करेंगे, बराबर होता है n गुणे n धन एक गुणे दो n धन एक और बटे में छः। अब यहां पर भी n बराबर दस रखेंगे तो दस गुणे ग्यारह गुणे इक्कीस बटे छः, दो से काटेंगे तीन बार, दो से ये कटेगा पांच बार, फिर तीन से काटेंगे एक बार और ये तीन से कटेगा सात बार, पांच गुणे सात पैंतीस, पैंतीस गुणे ग्यारह तीन सौ पिचासी, तीन सौ पिचासी आ गया है प्रथम दस धनपूर्ण संख्याओं के वर्गों का योगफल। अब हमें इनका अंतर बताना है, तो यहां से सीधे लिखते हैं इनका अंतर। अंतर बराबर हो जाएगा यहां पर तीन हजार पच्चीस से तीन हजार पच्चीस से तीन सौ पिचासी घटा देंगे, तो यहां पर हमारा उत्तर आ जाएगा दो हजार छह सौ चालीस। तो दो हजार छह सौ चालीस हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहां पर दूसरा विकल्प दिया गया है दो हजार छह सौ चालीस। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।